Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, चाहे आपके पास नया Bike हो या पुराना, और आप ये जानना चाहते हो कि according to motor vehicle act bike को चलाते वक्त आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, Traffic police ऑफिसर का चेकिंग के वक्त क्या पावर है, और जब आपकी गाड़ी की चेकिंग हो तो उस टाइम आपके क्या अधिकार है, इसके अलावा कौन से डॉक्यूमेंट्स के नहीं होने पर कितना फ़ाइन है, और अगर आपके पास जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो ओरिजिनल की जगह उसका जेरोक्स कलर्ड कॉपी हो तो क्या ये वैलिड है और क्या इसके होने पे आपका फाइन लगेगा या नहीं लगेगा। तो आज की इस वीडियो में हम इन सारे ही बातों के ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जो पहला Document है वो है आरसी कॉपी, यानी कि रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कॉपी। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये Document होता है क्योंकि इससे ये मालूम चलता है कि जो आपकी गाड़ी है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में रजिस्टर्ड है। वैसे ये जो आरसी कॉपी होता है वो रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस यानी कि आरटीओ के द्वारा इशू किया जाता है, और जो इस आरसी कॉपी होता है उसमें registration number, registration date, vehicle का chassis number, engine number, owner का नाम और उसका सारा डिटेल, इसके अलावा वैलिडिटी, ये सब कुछ मेंशन होता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो आरसी कॉपी होता है उसका जो वैलिडिटी होता है वो 15 साल का होता है, लेकिन अगर ये एक्सपायर कर जाए तो इसे दोबारा से 5 साल के लिए इसका रिन्यूअल कराया जा सकता है। आरसी कॉपी नहीं होने पर Traffic police ऑफिसर पाँच हज़ार रुपये तक का फाइन अकॉर्डिंग टू लॉ लगा सकता है। फ्रेंड्स, जो दूसरा Document है वो है इंश्योरेंस सर्टिफिकेट। अब ये वैलिड होना चाहिए, एक्सपायर नहीं होना चाहिए। अब फ्रेंड्स, ये जो इंश्योरेंस सर्टिफिकेट होता है उसमें इंश्योरेंस जो प्रोवाइडर है उसका नाम दिया रहता है, इसके अलावा policy number, type of coverage, limit of coverage, duration of coverage period, ये सब कुछ डिटेल में मेंशन होता है। अब फ्रेंड्स, Motor Vehicle Act नियम के अनुसार हर एक गाड़ी के लिए कम से कम third party liability insurance policy ये लेना कंपलसरी है, ये तो होना ही चाहिए। अब फ्रेंड्स, अगर ये जो हमारा इंश्योरेंस सर्टिफिकेट है वो अनअवेलेबल है और आपके गाड़ी का चेकिंग हो रहा है तो जो Traffic police ऑफिसर है वो दो हज़ार रुपये तक का फाइन चालान काट सकता है। फ्रेंड्स, जो तीसरा Document है वो है डीएल यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस का सर्टिफिकेट। अब फ्रेंड्स, ये जो डीएल होता है वो रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस आरटीओ या फिर रीजनल ट्रांसपोर्ट जो अथॉरिटी आरटीए होता है उसके द्वारा इशू किया जाता है। अब फ्रेंड्स, ये जो डीएल है वो 100% आपके पास होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी ये Document है और ये वैलिड भी होना चाहिए। इन जनरल इसकी जो वैलिडिटी होती है वो 20 साल की होती है। तो फ्रेंड्स, ये जो डीएल है वो 100% आपके पास होना ही चाहिए। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो जो Traffic police ऑफिसर है वो पाँच हज़ार रुपये तक का चालान काट सकता है।
फ्रेंड्स, जो चौथा Document है वो है एमिशन टेस्ट सर्टिफिकेट, यानी कि पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट। अब फ्रेंड, जैसा कि आपको पता ही है कि गाड़ियों की वजह से प्रदूषण कितना ज़्यादा होता है, इसीलिए बार बार एमिशन नॉर्म्स चेंज होता है। B S three, B S four, अब बी एस सिक्स आ गया है। तो इसीलिए ये जो सर्टिफिकेट है पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट, ये आपके पास होना ज़रूरी है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि ये ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट किसी भी स्टेट का हो, वो इसे ऑथराइज्ड होता है इशू करने के लिए। और फ्रेंड्स, बहुत ही सस्ता है ये, छः महीने के लिए पचास रुपये में बन जाता है और एक साल के लिए ये सौ रुपये में बन जाता है। अब फ्रेंड्स, जो फ्यूल, जो आप जैसे कि आप इस Document पर देख भी रहे हो कि जो पेट्रोल गाड़ी के लिए जो प्रिस्क्राइब्ड कार्बन मोनोऑक्साइड का स्टैंडर्ड है वो 3.5 है और जो इस गाड़ी के लिए मेज़र किया गया है वो है 0.261 और जो प्रिस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड हाइड्रोकार्बन है वो है 4500 और इस गाड़ी के लिए जो मेज़र किया गया है वो है 101। इसलिए आप देख सकते हो कि जो टेस्ट रिजल्ट है वो पास है और यहाँ पे वैलिडिटी भी दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसलिए ये जो डॉक्यूमेंट्स है वो बहुत ही ज़रूरी है, जो कि Traffic police ऑफिसर आपसे मांगेंगे और इसके नहीं होने पे वो पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये तक का फाइन अकॉर्डिंग टू स्टेट और अकॉर्डिंग टू आपकी गाड़ी वो चालान काट सकते हैं। फ्रेंड्स, पाँचवें नंबर पे जो है वो कोई Document नहीं है, वो सेफ्टी के लिए यूज़ किया जाने वाला हेलमेट है। तो अगर Traffic police ऑफिसर आपको बिना हेलमेट को पकड़े तो वो हज़ार रुपये का चालान काट सकता है और तीन महीने तक आपके ड्राइविंग लाइसेंस को सस्पेंड भी कर सकता है। इसका अधिकार Traffic police ऑफिसर के पास है। तो फ्रेंड्स, चूँकि ये जो हेलमेट होता है वो हमारी सेफ्टी के लिए होता है, तो सेफ रहना अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर Bike को चलाते वक्त हेलमेट का यूज़ ज़रूर करें। फ्रेंड्स, बहुत से लोग ओरिजिनल ड्राइविंग लाइसेंस की जगह में इसका जो कलर्ड में जेरोक्स जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो अपने पास रखते हैं और जब Traffic police ऑफिसर उनकी गाड़ी की चेकिंग करते हैं और उनसे ड्राइविंग लाइसेंस की मांग करते हैं तो वो ये कलर्ड जेरोक्स जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो शो करते हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि जो अकॉर्डिंग टू लॉ है वो कि अगर आप इस जो जेरोक्स वाले ड्राइविंग लाइसेंस को दिखाते हो तो जो Traffic police ऑफिसर है वो फ़ाइन काट सकता है, क्योंकि ये वैलिड नहीं है अकॉर्डिंग टू लॉ। फ्रेंड्स, अगर आप ये कलर्ड में जो हमारा ड्राइविंग लाइसेंस है उसे रखते हैं या फिर कोई और भी Document अपनी गाड़ी का जेरोक्स में रखते हो तो मैं आपको बता दूं कि वो तभी वैलिड है जब आप traffic के किसी गैजेटेड जो ऑफिसर है उससे वहाँ पे सिग्नेचर ले लो, उससे अटेस्टेड करा लो, उसके बाद ये वैलिड होता है जेरोक्स को रखना। लेकिन अगर आप अटेस्टेड नहीं कराते हो तो आप ओरिजिनल ही रखो, क्योंकि डुप्लीकेट रखने पे आपका फ़ाइन काटा जा सकता है। फ्रेंड्स, अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि चेकिंग के वक्त जो Traffic police ऑफिसर है उसका क्या पावर है और उस वक्त आपके क्या अधिकार है। फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम ड्रेस कोड की बात करें तो अगर जो Traffic police ऑफिसर है वो ड्रेस में है तो अगर वो आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगे, कोई भी डॉक्यूमेंट्स मांगे तो वो आपको हर हाल में शो करना है। लेकिन अगर वो सिविल ड्रेस में अपना ड्रेस नहीं पहना हुआ है तो उस टाइम पे आपके पास ये अधिकार है कि आप उस ऑफिसर से उसका आईडी, उसका बैच नंबर पूछ सकते हो, उसका डिटेल ले सकते हो।
फ्रेंड, दूसरी बात आती है कि क्या, तो मैं आपको बता दूं कि कोई भी Traffic police ऑफिसर जब आपकी गाड़ी का चेकिंग करे तो वो आपके Bike का चाबी है वो नहीं निकाल सकता है, वो उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आपसे Traffic police ऑफिसर कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपने पास रख रहा है, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस चाहे दूसरा कोई भी डॉक्यूमेंट, तो आपके पास पूरा अधिकार है कि आप उससे रिसिप्ट यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स आपसे रख रहा है उसका रिसिप्ट मांग सकते हो। फ्रेंड्स, अगला है कि अगर कोई ट्रैफिक कांस्टेबल है, उसने आपकी गाड़ी की चेकिंग की तो वो आपके गाड़ी के ऊपर में कोई भी ऑन द स्पॉट फाइन नहीं काट सकता है। लेकिन अगर कोई सीनियर पुलिसमैन हो, ओके ठीक है, जैसे ए एस आई रैंक हो या फिर उससे अबव रैंक का हो, तो वो ऑन द स्पॉट फाइन जो है वो काट सकता है। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर कोई वुमेन है जो कि गाड़ी को चला रही है और उसका साढ़े छः बजे के बाद चेकिंग हो रहा है तो वो लेडी कांस्टेबल की डिमांड कर सकती है। फ्रेंड्स, इसके अलावा जो Traffic police ऑफिसर है वो गाड़ी को सीज कर सकता है, इसका वो पावर है, और वो लाइसेंस भी कैंसिल कर सकता है, ये भी Traffic police ऑफिसर के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया कि Bike को चलाते वक्त रोड में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को अपने पास रखना चाहिए, कौन से डॉक्यूमेंट्स के नहीं होने पे कितना फाइन है, ओके। उसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया डीएल को लेकर कि ओरिजिनल या डुप्लीकेट रख सकते हो कि नहीं रख सकते हो, और आपके और Traffic police ऑफिसर के क्या-क्या पावर है, क्या-क्या अधिकार है, मैंने आपको इसके बारे में भी डिटेल में बताया। तो फ्रेंड्स, I am sure आज का ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। आपको ये जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.